तो नमस्कार और एक बार फिर से सौगत है आपका गलेक्सी टीचर्स क्लासेज में और हम पुना उपसित हैं आपके लिए सीटेट प्रिबियसर का क्वेशन पर लेकर संस्कृत विशे में जिसका जो किस दिनांका है तो यह है आपका 11 जनवरी 2022 और यह पार्ट टू है अर्थात हम इसमें बात करने वाले हैं पेडागोजी के प्रशनों की तो चलिए हम सिधे चलते हैं देखते हैं कि हमारा आज का प सामाजिक उपभाशा कत्ते निम्ले लिखित में से कौन सामाजिक उपभाशा कही जाती है किसको सामाजिक उपभाशा कहा जाता है तो पहला विकल्प है कस्यापि समुदायस से अथवा जनसमोह से भाशा या है विशेस्ता क्या सामाजिक उपभाशा जो है सामाजिक उपभाशा किसी समुदाय की अथवा किसी जनसमोह की भाशा की विशेस्ता होती है या कस्याप राज्यस सी देशस सी अथवा महादूपस सी भाषा किसी राज्य की किसी देश की अथवा किसी महादूप की भाषा को हम सामाजिक उपभाषा कहते हैं या फिर भाशा छेत्र से अंतरगते कस्याप छेत्र से भाशा विशेस्ता, भाशा छेत्र के अंतरगत किसी छेत्र के भाशा की विशेस्ता सामाजिक उपभाशा कही जाती है, अथवा कस्याप छेत्र से लिखता भाशा साहित्यम्च, किसी छेत्र का लिखित भाशा और साहित तो ध्यान दीजी सामाजिक उपभाशा की बात की जा रही है और सामाजिक उपभाशा क्या होती है तो किसी समुदाए अथवा किसी जनसमुह की भाशा की विशेस्ता होती है जब कोई समुदाए या कोई जनसमुह किसी भाशा में किंचित परिवर्थित रूप के साथ उसका प्रयोग करता है तो वो रूप ही वो परिवर्थित रूप ही किसी समुदाए का जनसमुह का भाशा का परिवर्थित रूप ही क्या कहलाता है सामाजिक उपभाशा कहां जात तो यहां पर ए विकल्प हमारा सही उत्तर हो जाएगा अगले प्रशन की हम करते हैं बात 17 प्रशन है भाशा अस्ति भाशा होती है तो भाशा क्या होती है पहला विकल्प है एका स्वाभाविकी भाषा यस्याह व्याकरणम अस्ती भाषा एक स्वाभाविक भाषा होती है जिसका एक व्याकरण होता है दूसरा विकल्प है स्वाभाविकी भाषा नास्ती भाषा स्वाभाविक नहीं होती है मतलब सहज नहीं होती है प्राकृतिक नहीं होती है तीसरा है स्वाभाविकी भाषा यस्या व्याकरण अमनास्ति भाषा वो होती है जो स्वाभाविक हो और जिसका एक व्याकरण हो चौथा है वधिर समदाय सिकृते संकेत समुह जो वधिर समदाय होता है अथा जो वधिर होते हैं बहरे होते हैं उनके लिए जो संकेत समुह होता है उसको भाषा कहा जाता है तो इन चार विकल्पों को देख करके हमें क्या लग रहा है कि सही विकल्प कौन सा होगा तो हम भी देख रहे हैं आप लोग भी देखे और करन होता है उसी को भाशा कहा जाता है ए विकल्प यहां पर सही उत्तर हो जाएगा अगले प्रशन की और हम बढ़ते हैं अगले प्रशन की कर लेते हैं बात अठारावा प्रशन आ रहा है ये बहु भाशाह जाननती ए का मतलब होता है जो ए का मतलब क्या होता है जो बहु भा जानता है तेक अथ्यंते उनको कहा जाता है यह मतलब जो लोग बहुत सारी भाशाय जानते हैं तेक अथ्यंते उनको कहा जाता है क्या कहा जाता है एक भाशा विद कहा जाता है तो भाई यहां पर तो बहुत सी भाशाओं को जानने की बात हो तो फिर एक भाशा विद क्यों क कहा जाएगा बहु वक्ता रहा बहुत वक्ता मतलब बोलने वाला कहा जाता है या बहु भाशा विज्ञानिना कहा जाता है जी नहीं बिल्कुल सही उत्र हमारा कौन सा है यहां पर ए है जो लोग बहुत सारी भाशाएं जानते हैं उनको क्या कहा जाता है बहु भाशा विद क कहा जाता है, बहुत सारी भाशाओं को जानने वाला कहा जाता है, तो यहां पर बहु भाशा विद ए विकल्प हमारा सही उत्तर हो जाएगा 18 प्रशन में, चलिए, उनिस्वा प्रशन क्या कह रहा है उसको हम लोग समझते हैं, उनिस्वा प्रशन है कश्चित छात्र, कोई छ कोई छात्र है जो अपनी विद्याले की सिक्षा अपनी मात्र भाशा में प्रारंभ करता है, कश्चित छात्र है जो अपनी विद्याले की सिक्षा अपनी मात्र भाशा में प्रारंभ करता है, तत पश्चात उच्च विद्याले की सिक्षा यहां, उसके बाद उच्च वो उच विद्याले की सिक्षा उसने प्रारंभ की, वो मात्र भाशा में प्रारंभ की, और जब उच विद्याले में पहुंचा और उच विद्याले की, जब सिक्षा उसने समाप्त की, तो उच विद्याले की सिक्षा समाप्त करते करते, क्या हुआ? सह अनेकाह भाशाह जान कि बच्चे ने अपनी सिक्षा की शुरुवात किस्से की मात्र भाशा से की और मात्र भाशा से पढ़ना सुरू करके उसने अनेक भाशायं सीख लिए, कितनी सीख लिए भाशाय लिखा हुआ है, बहुत सारी भाशायं सीख लिए, है ना, अच्छा अनेका भाशा ही लिखा है तो अनेग भाशाएं सीख लिए, मात्र भाशा से प्रारभ करके उसने अनेग भाशाएं सीखी हैं, ये क्या कहा जाएगा, इस पधती को क्या कहा जाएगा, सरो प्रतमम मात्र भाशा नीती, सबसे पहले मात्र भाशा नीती है, ये कहा जाएगा, भाशा नीती रूपे प्रिभाशा सुत्र चलता है, त्रिभाशा नियम चलता है, वो कहा जाएगा, या मात्रिभाशा आधारित बहुभाशियता, मात्रिभाशा पर आधारित बहुभाशियता, कि हम मात्रिभाशा से शुरुवात करते हैं, और धीरे धीरे बहु सारी भाशाइं सीख लेते हैं, य भाशाओं के लिए नवीन सिख्षानेत ये कहा जाएगा,pora नियांध जाएगा,टो ध्यांद जी यहां पर सही उत्तर क्या हो जाएगा, तो यहां पर सही उत्तर हो जाएगा मात्र भाशा आधारित बहु भाशियता क्योंगी चात्र ने अपनी vudyalai सिक्षा किसमें आरंभ की है स्वमात्र भाशायम अपनी मात्र भाशा में आरंभ की है और मात्र भाशा से आरंभ करके उसने अनेक भाशाइं सीखी हैं तो ये क्या हो जाएगा मात्र भाशा आधारित बहु भाशियता हो जाएगा सी विकल्प सही उत्तर यहां पर हो जाएगा बीस्वा प्रशन आपके सामने आ रहा है और बीस्वा प्रशन क्या है भाशया सह सनलगनतायाह अर्थोस्ती अर्थ होता है भाशा के साथ सनलगनता का अर्थ होता है क्या होता है शिक्षक चात्र पूर्वक उद्धेश निर्धारित करके भाशा में कारि करते हैं चात्राह तथा अध्यापकाह व्याकरण नियमेश मिलित्वा कार्यम कुरवंती चात्र और अध्यापक व्याकरण नियमों में मिल करके कारी करते हैं ये तो कतई नहीं होगा छात्राह सप्रयासम भाशाया ध्वनियमा सिक्षनते छात्र प्रयास पूर्वक प्रयास सहित भाशा के ध्वनियों के नियम को सीखते हैं नियम सीखना व्याकरण सीखना ये दोनों विकल्प गलत हैं हमारे सामने दो विकल्प शेस हैं तो भाशा के साथ सनलगनता का अर्थ होता है, सिक्षक छात्रों के साथ कार्य करते हैं, जी नहीं, बलकि क्या अर्थ होता है, छात्राह सोदेश भाशायाम कार्यम कुरवन्ती, छात्र उद्देश पूर्वक उद्देश सहित भाशा में कार्य करते हैं, भी विकल्प सही उत् बीसमे प्रश्न में चले बढ़ते हैं अगले प्रश्न की बात करते हैं निम्न लिखितेन केन छात्राह सोदेश्यम भाशाया प्रयोगम कुरवनती निम्न लिखितेन निम्न लिखितेन से केन किसके द्वारा छात्राह छात्र सोदेश्यम भाशाया प्रयोगम कुरवनती उद उद्देश सहित भाषा का प्रयोग करते हैं, पाथस उद्वाचनेन, पाथ का उद्वाचन के करके, या कविता या इस्मरणेन, कविता का इस्मरण करके भाषा का प्रयोग करते हैं, अभ्यासेन, अभ्यास के द्वारा या प्रामारिक कारेन, प्रामारिक कारियों के द्वा किसकी उद्देश की किसकी बात कर रहें उद्देश की बात कर रहें है ना और जब उद्देश सहित भाषा का प्रयोग किया जाता है तो वहां क्या होता है उद्देश सहित भाषा का प्रयोग करना उद्देश क्या है उद्देश है कि हम भाषा को सीखें उद्देश है कि हम भाशा को ग्रहन करें, उद्देश है कि हम भाशा को जाने, और इस उद्देश को ले करके जब हम भाशा का प्रयूग करते हैं, तो वो उद्दवाचन नहीं है, इसमरण नहीं है, ना तो अभ्यास है, वो क्या हो जाएगा, प्रामारिक कार हो जाएगा, यह अभ्यास जो ही अभ्यास भी किसमे आ जाएगा प्रामारिक कार में अब प्रामारिक कार क्या है हमारा उद्देश है भाषा को सीखना और भाषा को सीखने के लिए उस उद्देश की पूर्थ के लिए हम क्या करते हैं तो हम जो भाषा सीख रहे हैं हम मेडिकल स्टोर पर गए तो हम मेडिकल स साथ, अपने अध्यापकों के साथ, जहां भी है, हमारा उद्देश भाषा को सीखना, तो उद्देश पूरोखं भाषा का प्रयोग कर रहें हैं, यह क्या है? यह हमारा प्रामारिक कार और प्रामारिक कार है, यह यह एविकल्प यहां पर सही उत्तर हो जाएगा, ठीक है? त इसका नाम क्या है शुरुति है और शुरुति घटनाओं की सूचना प्राप्त करने के लिए शुरुति घटना नाम सूचनार्थम, शुरुति घटनाओं की सूचना प्राप्त करने के लिए पत्रिकाम पढ़ती है, तस्याह पठनम किम कथिते, उसका पढ़ना क्या कहा जाए तो शुरुत जो है ये घटनाओं की सूचना प्राप्त करने के लिए घटनाओं को जानने के लिए पत्रिका पढ़ रही है उसका इस तरह से पढ़ना क्या कहा जाएगा क्या ये विहंगम द्रश्ट पाता है विहंगम द्रश्ट पाता है का मतलब होता है जब हम सरसरी निगा जैसे आपने देखा होगा पक्षी जो होता उड़ते हुए इधर उधर सरसरी निगाह से हर जगे देखता रहता है क्या हम उस तरह से पढ़ रहे हैं तो सरसरी निगाह से जब हम पढ़ते हैं तो वो पढ़ना क्या होता है जब हम रिवीजन करते हैं रिवाइज करते हैं तो यह तो होगा ने, क्योंकि यहां पर घटनाओं की सूचना प्राप्त करनी है, यह नहीं होगा. सोदेश्यम पठनम क्या है, यह उद्देश सहित पढ़ना है, या मनोरंजनाय पठनम, मनोरंजन के लिए जब हम पढ़ते हैं, तो हम बिस्तित तरीके से पढ़ते हैं, और वो प्राय हम कथा कहानी की बात करते हैं वहाँ पर, यहां पर घटनाओं की सूचना प्राप्त करने की बात हो रही है, यह निश्चित रूप से क्या है परिविक्षनम, परिविक्षनम का मतलब होता है जो हम एक एक विंद उपर ध्यान देते हुए पढ़ते हैं, जो घटनाओं से संबंधित सूचनाए होते हैं, उनके एक एक समझने का, जब हम ग्रहांड करने का प्रयास करते हैं, उसको क्या कहा जाता है परिविक्षन या इसी को अंग्रेजी में क्या कहा जाता है, इसकैनिंग कहा जाता है, तो हमारा चौथा विकल्प यहां पर सही उत्तर हो जाएगा, चलिए, बात करते हैं तेश्वे प्रशन क तेस्वा प्रशन आगया है आपकी सामने, लिखा है लेखने भाषने इच्छा, लेखने भाषने मतलब लिखने में और भाषन मतलब बोलने में, प्रयुक्ताह शब्दाह, जो शब्द प्रयुक्त होते हैं, वे शब्द कथ्यंते कहे जाते हैं, लिखने में और बोलने में ज निजाने वली शब्दा वली कहे जाते हैं, सक्री शब्दा वली कहे जाते हैं, या फिर उद्देश पॉर्णा शब्दा वली कहे जाते हैं, तो ध्यान दीजिएगा, जब हम लिखने और बोलने में शब्दों का प्रयोग करते हैं, तो जिन शब्दों का हम प्रयोग करते हैं वो शब्द हमारे क्या कहे जाते हैं, सक्री शब्दावली कहे जाते हैं, निस्क्री शब्दावली क्या होती है, जिनको हमने सुना और सुनकर के छोड़ दिया, उनका हमने प्रयोग नहीं किया, हमने कोई शब्द कहीं सुना और सुनकर सुना या हमने कहीं कोई शब्द लेकिन उसको सुनने और पढ़ने के बाद हमने उसका कभी प्रयोग नहीं किया, उनको हमने छोड़ दिया, वो वैसे ही पढ़े हैं, जो शब्द प्रयोग में नहीं लाये जाते हैं, सुनते और पढ़ते तो हैं, लेकिन हम प्रयोग में नहीं लाते हैं, ऐसे शब्द क्या हो उत्ते बोले सक्रिय शब्दावली होती है, सी विकल्प यहाँ पर सही उत्तर हो जाएगा। चौबीसवा प्रशन आ रहा है आपके सम्मुख, चौबीसवा प्रशन है। निम्न लिखिते शू, निम्न लिखित में से किम संग्यानात्मक सैक्षनिक सक्षमता अस्ती। निम्न लिखित में से कौन सी संग्यानात्मक सैक्षनिक सक्षमता है। तो संग्यानात्मक सैक्षनिक सक्षमता कौन सी है। ध्यान दीजे, बात यहाँ पर किसकी की जा रही है? संग्यानात्मक, संग्यानात्मक सैक्षनिक सक्षमता की बात की जा रही है। क्या है ये तो क्या जनम दिवसांते दैन की लेखनम क्या जनम दिवस के अंत में जनम दिवस का जब समापन हो जाए तो उसके बाद में दैन की लेखन मतलब दिन भर हमने क्या क्या वो लिखना आज दिन में क्या क्या हूँ लिखना क्या ये हो जाएगा जलवायु परिवर्तन से जनजीवने प्रभावा इत्यस्मिन विशे समाचार पत्राय लेख सिलेखनम जलवायु परिवर्तन का जनजीवन पर प्रभाव क्या पड़ेगा इस विशे में समाचार पत्र के लिए लेख लिखना क्या ये संग्यानात्मक सैक्षनिक सक्षमता है या समीपस्थ नगरे मनोरंजन उद्याने परेटनस से विशे सहपाथ भी ही वारता लाप पहा समीप में इस्थित नगर में मनोरंजन उद्यान में परेटन करने के लिए घूमने के लिए घूमने के विशे में सहपाथियों के साथ वारता लाप करना क्या ये हमारा संग्यानात्मक सैक्षनिक सक्षमता है या कस्मिशित भोजनाले किसी भोजनाले में भोजना देशा है भोजन का आदेश देने के लिए भोजन सूचे अध्यनम भोजन की सूची का मेनुकार्ड का अध्यन करना ये हमारा संग्यानात्मक सैक्षनिक सक्षमता कहा जाएगा ध्यान दिजी यहाँ पर संग्यानात्मक सैक्षनिक सक्षमता की बात की जा रही है और इस प्रश्ण के संदर्ब में जो सबसे उपयुक्त विकल्प है वो हमारा क्या है जलवायू परिवर्तन से जनजीवने प्रभावा इत्यस्मिन विशे जलवायू परिवर्तन का जनजीवन पर क्या प्रभाव पड़ेगा इस विशे में समाचार पत्र में देने के लिए लेक लिखना और जब हम लेक लिखेंगे तो लेक लिखने की एक प्र विचार उत्पन होंगे, भिचार उत्पन होंगे, फिर हम उनके एक रूप रेखा बनाएंगे, यह सब प्रक्रियाएं होती है और इन प्रक्रियाओं में कहीं हम अपना पूरा जो है, मनो योग से अपना पूरा ध्यान केंदृत करते हैं, और ध्यान केंदृत करके वहां हम विभिन क्रियाय करते हैं, विभिन क्रियाओं के माध्यम से वहां पर हम सिक्षन कर रहे हैं, सीख रहे हैं, सीखने से संबंत क्रिया कलाप कर रहे हैं, तो यहां पर हमारा वी विकल्प सही उत्तर हो जाएगा, ठीक है, चौबीसमें प्रशन में वी विकल्प सही है, पचीसव प्रश्न है, लेखन से प्रक्रिया पधति, लेखन की जो प्रक्रिया पधति होती है, लेखन की प्रक्रिया पधति को सुंदर लेखना है, सुंदर लेखन के लिए कि मर्थम आदर्ष पधति रूपेन यूयम मन्यद्धम, किसलिए आदर्ष पधति के रूप में, यूयम तुम सब लोग मानते हो, मनिध्ध मतलब मानते हो, लेखन की जो प्रक्रिया पधती होती है, लेखन की प्रक्रिया पधती को सुन्दर लेखन के लिए तुम लोग आदर्श पधती के रूप में क्यों मानते हो, तो क्यों माना जाता है, क्या लेखन की प्रक्रिया पधती में प्रक्रिया पधती छात्रान सज्जी करनें विनयू ततकाल में भाशितुम योग्यान करोती। क्या जो प्रक्रिया पध्धत होती है लेखन की, वो छात्रों को सज्जी करने न भीनु, बिना किसी सज्जा के, सज्जा का मतलब यहां पर क्रीम पाउडर लगाना नहीं है, यहां पर है तैयारी, बोलने के लिए भी तैयारी करने पड़ती है, लिखने के लिए भी तैयारी क करने पड़ती है ना तो बिना किसी तैयारी के ही ततकाल भाषितुम योग्यान करो ततकाल बोलने के लिए योग्य बनाती है प्रक्रिया पद्धती क्या ये विकल्प उचित है तो यहां पर देखे लेखन की बात हो रही और यहां इस विकल्ब में किसकी बात करें भाषितु करने के लिए प्रक्रिया पधती एक वार का उत्पादन के समान होती है जी नहीं ये भी गलत हो गया छात्रा नाम लेखना है प्रक्रिया पधती उच इस्तरी भाषा योगिता है परिक्षिते चात्रों के लेखन के लिए प्रक्रिया पधती उच इस्तरी भाषा योगिता का प्रक्रिया पधति ही उतक्रिष्ट लेखन से विकास आए बच्चों में उतक्रिष्ट लेखन का विकास हो उतक्रिष्ट लेखन का विकास करने के लिए जो प्रक्रिया पधति होती है वहाँ 22 अवस्था सुगंतुम छात्रान सक्षमान करोती बहुत सारी अवस्थाओं में ले जाने के लिए वहाँ छात्रों को सक्षम बनाती है बिभिन अवस्थाओं में जाने के लिए वच्चों को सक्षम बनाती है अर्थात वो चिंतन भी कर सकें विचार भी उत्पन कर सकें रूप रेखा भी बना सकें उनको प्रारूप लेखन भी कर सकें उसके बाद उसका पुनरवलोकन भी कर सकें, प्रूफ रीडिंग कर सकें, तुरुटिर संशोधन भी कर सकें, ये बिभिन अवस्थाओं में ले जाने के लिए जो प्रक्रिया पधती होती है, वह प्रक्रिया पधती ओतकृष्ठ लेख का विकास करने के लिए बिभिन अवस् ठीक है, 26 प्रशन, 26 प्रशन क्या कह रहा है, 26 प्रशन है, निम्न लिखितेश किम भाषा सिक्षणाय उत्पादन आधारितम कार्यम अस्ते, निम्न लिखितेश अर्थात निम्न लिखित में से भाषा सिक्षणाय भाषा सीखने के लिए उत्पादन आधारित कार्यम अस्ते, उत्पादन आधारित कारी कौन सा है? ध्यान दीजी, हम भाशा को सीखते हैं, तो हम भाशा को सीखते समय समझते हैं कि भाशा के कौशल कितने होते हैं, तो भाशा कौशल हम जानते हैं कितने होते हैं? चार होते हैं, कितने होते हैं? चार होते हैं, कौन कौन से चार होते हैं भ लेखन होता है, है ना, पठन और लेखन, ये जो हमारे चार भाषा कोशल होते हैं, इन चार भाषा कोशलों में हम समझते हैं, जानते हैं, पढ़ते हैं, क्या पढ़ते हैं, स्रावर कोशल और पठन कोशल ये कैसे होते हैं, ये होते हैं, ग्रहनात्मक कैसे होते हैं, ग्रहनात हमारे कैसे कोशल होते हैं उतपादक कोशल होते हैं कैसे कोशल होते हैं उतपादक इसमें हम विचारों का उतपादन करते हैं विचारों का उतपादन किन किन माध्मों से करते हैं या तो बोलने के माध्म से या लिखने के माध्म से और यहां पर बात किसकी की जा रही है उत्पादन की ही बात की जा रही है तो निम्न लिखिते सुकिम भाषा सिक्षना उत्पादन आधारितम कार्यम अस्ति निम्न लिखित में से कौन भाषा सीखने के लिए उत्पादन आधारित कार्य है क्या छात्रह राजनेतिक विशे समाच चात्र राजनीत के विशय में, राजनीत के संदर्म में समाचार पढ़ते हैं, तो यहां पर कौन से क्रिया हो रहे पढ़ने की, पढ़ने की क्रिया क्या उत्पादक आधारित है, उत्पादन आधारित है, नहीं है, पढ़ने की क्रिया हमारी कैसी है, तो यह देखे, पढ़न कि क्रिया कैसी है बोलिए ग्रहनात्मक है इसलिए पहला विकल्प क्या है गलत है अनुछेद लिखनाय विचारा अनाम संकलनाय छात्रह समुहे कार्यम कुरवंति अनुछेद लिखने के लिए विचारों का संकलन करने के लिए छात्र समुह में कारी करते हैं क्या ये कथन सत्य ये भी सत्य नहीं है, चित्रा नाम क्रमानुसार प्रक्रिया वरानाय चिंतनम, चित्रों का क्रमानुसार प्रक्रिया वरान करने के लिए चिंतन करते हैं, ये भी गलत है, सही क्या है, प्रक्रिया पधतिम अनुकुरुवती, प्रक्रिया पधति का अनुकरन करते हुए, समा च Samachar cactus, chapter 4, lekham likhante. यहाँ ध्यान दिज्ये क्या कर रहे हैं? Lekh लिख लिख रहे हैं और Lekh iç to estudar欸 कॉषल मतलब Lekhan क्रिया करना क्या है? उतपादक के शियंवरु की कि उतपादन आधारित भाषा, सिखने की कि बात हो रही है, क्रीका गर्वार्य हो रही है. 27 प्रश्न की 27 प्रश्न है व्याकरण से अध्यापन संदर्भ है किम कथनम असत्यम अस्ति व्याकरण के अध्यापन के संदर्भ में व्याकरण को पढ़ाने के संदर्भ में कौन सा कथन असत्य है ध्यान दिजिएगा क्या पूछा जा रहा है कौन सा कथन असत्य है असत्य है मतलब कौन सा कथन सत्य नहीं है कौन सा कथन सत्य नहीं है वो हमें बताना है जो सत्य नहीं है जो निगेटिव है वो हमें बताना है चार कथन दिये जा रहे हैं पहला कथन है अध्यान से स्रोत रूपेन पाठ पुस्तकों का प्रयोग करना चाहिए, बिल्कुल करना चाहिए, हम लोग जब व्याकरान पढ़ते हैं, तो हम अपनी पाठ पुस्तक का प्रयोग करके उसी के द्वारा हम व्याकरान का अध्यन करते हैं, ये कथन हमारा बिल्कुल सही है, और जो सही है वो नहीं बताना ह जो सत्य नहीं है दूसरा है भाशन कारे छात्र से दोश पूरना भाशाया है उदाहरना प्रयोगा भाशन कारे में बोलने के कारे में छात्रों का जो दोश पूरन उच्चारन है जो बोलने में वो गलतियां करते हैं जो दोश करते हैं जो तुटियां करते हैं उन तुटियों को उदाहरन के रूप में प्रयोग करना चाहिए कि बोलते समय देखे इनके बोलने में ये गलती होते है आप लोग इसको ऐसे ना कीजेगा ऐसे ना बोलेगा ये गलती आप ना कीजेगा आप इसको ऐसे बोलेगा तो क्या हम उदाहरन के रूप में बच्चों की दोष पुर्ण भाषा के उदारण को प्रयोग में ला सकते हैं,ि बिल्कुल ला सकते हैं तीसरा विकल्प है शब्दा नम तथा सपरणखन यहा शब्दों और स्रणखनाओं को व्याकरण परहाते सभ्प यह व्याकरन में हम शब्दों को पढ़ते हैं, उसकी संरचना को समझते हैं, शब्द कैसे बना, ये समझते हैं, ये जानते हैं, यहीं व्याकरन होता है, तो क्या शब्दों तथा सनरचनाओं का प्रदर्शन करने के लिए चित्रों का उपयोग कर सकते हैं? क्या बच्चों को शब्दों की और उसकी सनरचना की बात बताने के लिए हम चित्रों का प्रयोग कर सकते हैं? नहीं कर सकते हैं, क्योंकि चित्रों के माध्यम से बच्चे शब्द की सनचना को कैसे सीखेंगे, ये कथन अशुद्ध है, अध्यापन विशे से उदाहरणा नाम वाकिरूपे प्रयोग है, अध्यापन विशे के उदाहरणों को वाकिरूपे प्रयोग करना चाहिए, ये भी बात बिल्कुल सही है, तो ये तीन कथन हमारे सत्य हैं और ये वाला चीसरा वाला कथन हमारा जो है, ये क्या है, असत्य है, और जो असत्य है वहीं हमको ढोड़ना था, ब्याकरण के अध्यापन के संदर्भ में कौन सा कथन असत्य है, ये हमें बताना था, इसलिए हमारा सही उत्तर क्या हो जाएगा, सी हो जाएगा, आगे बढ़ते प्रशन संख्या 28 है, प्रशन कह रहा है, भाशा संदर्भे निम्न लिखिते शुक्यम सत्यम नास्ति, भाशा के संदर्भ में निम्न लिखित में से क्या सत्य नहीं है, तो भाशा के संदर्भ में क्या सत्य नहीं वो हमें बताना है, भाशा मुखिता भाशते, भाशा वो होते जो मुखिरूप से बोली जाती है, बात बिल्कुल सही है, ये भी कथन सही है, यहाँ भी ध्यान दीजिए, हमें क्या बताना है, नास्ति, नास्ति मतलब जो सत्य नहीं है, नहीं है मतलब हमें निगेटिव अला अंसर देना है, क्या सत्य नहीं है, क्या सत्य नहीं है, जो सत्य नहीं है वो बताना है लेकिन ये बात तो सही है भाशा मुखिता भाशिते भाशा मुखिरूप से भाशित होती है बोली जाती ये बात सही है प्रतेकम भाशा या व्याकरन मस्ती प्रतेक भाशा का अपना एक व्याकरन होता है क्या ये बात सही है बिलकुल सही है हिंदी का अपना है, उर्दु का अपना है, मलयालम का अपना है, अर्भी फार्सी का अपना व्याकरन है, सब का व्याकरन होता है, भाशार्थम लिप अनिवार्या नास्ते, क्या भाशा के लिए लिप अनिवार्य नहीं होती है, बिल्कुल अनिवार्य होती है, अगर लिप नहीं होगी, तो उस भाशा को हम लिखेंगे कैसे? भाशा को लिखने के लिए लिप की आवश्यक्ता होती ही होती है, मतलब लिप अनिवार ही होती है, ठीक है? भाशार्थम लिप ही अच्छा, छमा चाहेंगे, देखें, दूसरा विकल्ब कह रहा है, भाशार्थम लिप अनिवार्या नास्ति, भाशा के लिए लिप अनिवार्य नहीं होती है, भाशा के लिए लिप अनिवार्य नहीं होती है, भाशा के लिए लिप अनिवार्य नहीं हो प्रतीक बहाशा के लिप अनिवार्य नहीं होती है। प्रतेक भाषा की लिप होती है क्या, तो प्रतेक भाषा की लिप होती है, ये बात भी सत्य है, लेकिन अनिवार नहीं होती है, थोड़ा सा यह, देखिए ये वाला सही है, ये वाला गलत है, प्रतेक भाषा की लिप होती है, तो प्रतेक भाषा की लिप होगी ये जरूरी नह क्यों नहीं है, तो मान लेते हैं जिससे हम संस्कृत पर रहे हैं और हम हिंदी पर रहे हैं। धे इन दोनों भासा कोम हम एक ही अपड़ा यहूल होती है, इन दोनों भाशाओं की एक ही लिपी होती है। इसलिए प्रते कहा है निये जरूरी नहीं है, अगर किसी भाषा के लिप नहीं है, तो इसको हम किसी आनिलिप के माध्यम से लिख सकते हैं, बोल सकते हैं, सीख सकते हैं, और समझ सकते हैं, ठीक है, तो यहां पर जो हमारा सही उत्तर हो जाएगा, किम सत्यमनास्ति, क्या सत्य नहीं है, तो यह हमारा पहला विकल्प सही हो जाएगा, ठीक है, चलिए, आगे बढ़ते हैं, अगला प्रशन है, उन्तीसवा प्रशन, भाषा यह सिक्षणे परिक्षणे वा कस्मिंशित पाथे यदि प्रतेक शष्था शब्दा लुपते, भाषा को सिक्षणे मतलब सीखने में, परिक्षणे परिक्ष कार्यम किम कत्यते, इस कारी को क्या कहते हैं, तो इस कारी को क्या कहा जाएगा, सुर्टलेख कारे, अब देखें, शब्द गायब है, तो इसको सुर्टलेख कारे तो कहा नहीं जाएगा, क्या यह शब्द लोप होगा, व्याकरन का अंता प्रविष्ठी कहा जाएगा, या रिक्तिस्थान पूर्त कहा जाएगा, तो रिक्तिस्थान पूर्त तो वहां पर होती, जहां पर रिक्तिस्थान होता है, और कुछ शब्द दिये होते हैं, उनमें से सही शब्द ढोणकर हमें लिखना होता है रिक्तिस्थान में, उसको हम रिक्तिस्थान पूर्त कहते हैं, त विकल्प क्या हो जाएगा ये शब्द लोप हो जाएगा जब भाषा को सीखने में भाषा के सिक्षन में परिक्षन में किसी पार्थ में यदि प्रतिक छथा शब्द लुपत है गायब है तो इस कारी को क्या कहा जाता है शब्द लोप कहा जाता है भी विकल्प सही उत्तर हो सिक्षन का मूल्यांकन है निम लिखित में से कौन सा कारी सिक्षन का मूल्यांकन है क्या वर्षांते समेतिक परिक्षा वर्ष के अंत में होने वली समेकित परिक्षा मूल्यांकन सिक्षन का मूल्यांकन कहा जाएगा या निर्मानात्मक सत्र परिक्षा निर्मानात्मक या सत् आयोजित होने लिए परिक्षा को हम सिक्षन का मुल्यांकन कहेंगे या सापताहिक परिक्षा तथा माशिक परिक्षा जो हम सब्ताह क्यांत में या मास क्यांत में परिक्षा आयोजित करते हैं वो सिक्षन का मुल्यांकन कही जाएंगी या फिर परियोजना कारियम तथा दत् परिक्षा है वर्ष के अंत में होने वाली परिक्षा है इन सब परिक्षाओं के द्वारा हम बच्चे की उपलब्धी क्या है उसका अवलोकन करते हैं बच्चे की उपलब्धी को हम देखते हैं तो ये तो बच्चे की उपलब्धी को मापने के लिए आंकने के लिए देखने के लिए परिक्षाय ओजित होती है लेकिन अगर बच्चे का मूल्यांकन करना है कि बच्चा अपने विशे में कितना दक्ष है कितना निपूर है कितना उसको अपने विशे में महारत हासिल है अगर ये देखना है विशेगत दक्षता को देखना है उसका आकलन करना है तो उस उसके लिए फिर हम क्या करेंगे बच्चे को परियोजना कार्य देंगे और परियोजना कार्य तथा दत्तकार के दौरा ही बच्चे ने कितना सीखा इसका हम क्या करेंगे मुल्यांकन करेंगे तो यहां पर हमारा सही उत्तर जो हो जाएगा वो क्या हो जाएगा ए हो जाएगा हम पुनह इसी तरह आपके लिए और जो पेपर हैं वो लेकर आते रहेंगे तो आपको कहीं जाने की जरूरत नहीं है संस्कित विशे या हिंदी विशे या CDP जो भी आपके विशे हैं उनके लिए आपको इधर धर भटकने के आवशक्ता नहीं है सारे विशे आपको यहां मिल रहे हैं बस आपको केवल इतना करना है कि आप क्लास को देखते रहें और अपना अध्यन सुचारुधंक से आगे बढ़ाते रहें अर्थात पढ़ते रहें तो आज की ये क्लास यहीं पर संपन होते हम पुनह मिलेंगे अगली क्लास में एक और के साथ एक और प्रशन पत्र के साथ संस्कृत विशे के तो तब तक आप लोग पढ़ते रहें अपने स्वास्ट का ध्यान रखिए बहुत-बहुत धन्यवाद हमारे साथ जुड़ने के लिए आप सब का आभार नमस्कार